Hello everyone, welcome to your channel AK Sir. ये जो मैप है बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएगा jahangir के लिए। काबुल, कंदाहार, अमृतसर, लाहौर। लाहौर देख लो कहाँ पर पड़ता है, ठीक है, ये लाहौर हो गया, फिर ये पंजाब हो गया, कंदाहार, काबुल, भक्कर की भी टेरिटरी देख लीजिए आप, जलंधर, सिरहिंद, कुमायून, सॉरी कुमाऊन, उसके बाद में यहाँ पर ये Jaunpur, Gwalior very important, Agra very important, Ranthambore, Chittor, Ajmer, ये सारे सब यहाँ पर नॉर्थ इंडिया में। बनारस, बिहार, ये सब तो आपको पता ही होना चाहिए अभी तक के। मालवा भी एमपी में पड़ेगा। उसके बाद में यहाँ पर अहमद शाही डायनेस्टी, सॉरी निज़ाम शाही डायनेस्टी यहाँ पर जो है अहमदनगर में पड़ेगा। आदिल शाही बीजापुर, कुतुब शाही यहाँ पर गोलकोंडा। चलो आगे बढ़ते हैं। jahangir जो है उसके बाप की डेथ के बाद में गद्दी पर बैठता है। उसके फादर का नाम होता है जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर। और उसके बाद में जैसे ही उसका यहाँ पर डॉन होता है, dawn of the new era of the Jahangir, तो उसने कुछ कॉइन्स वगैरह अपने सिक्के इशू किए और उसके बाद में जस्टिस वगैरह के लिए चेन बनाया था, कुछ रेगुलेशंस भी उसने यहाँ पर दिए। Okay, rebellion of the Khusro. Jahangir ने जैसे अपने बाप के टाइम पर रिवोल्ट किया था उसके एंड ऑफ the rain में, जैसे लास्ट में जब अकबर की डेथ होने से कुछ साल पहले, तो वैसे ही यहाँ पर रिबेलियन ऑफ खुसरो भी हो जाता है। लाइक कहते हैं ना कि वापस जो he was paid back in his own coins, तो जैसी करनी वैसी भरनी। अप्रैल 1606 के अंदर जब ये एक बहाना करके खुसरो जो है ये कहता है कि मैं अपने दादा जान की जो है वो मज़ार पे जा रहा हूँ, लाइक उनके टोम पर जा रहा हूँ, आस्थाने पर, और उसी के बहाने से वो पंजाब की तरफ भाग जाता है। और खुसरो जो है उनको ब्लेसिंग्स मिलती है गुरु आ, क्या कहते हैं अर्जुन देव की, जो यहाँ पर गुरु होते हैं सिख लोगों के, जिसने यहाँ पर गुरु ग्रंथ साहिब को कंपाइल किया था। और ब्लेसिंग्स लेकर के वो लाहौर की तरफ निकल जाता है। jahangir ने अपने बेटे के साथ में नेगोशिएशंस कर ही रहा था जब तक कि उसने एक अपने यहाँ पर खुसरो जो है वो मानने वाला नहीं था, तो उसने अपनी एक रिलीफ आर्मी भेजी यहाँ पे लाहौर की तरफ। भैरोवाल में खुसरो की बहुत बुरी तरीके से हार होती है। जब वो काबुल की तरफ भाग रहा था उसको कैप्चर किया गया, उसके सपोर्टर्स को मार दिया गया। गुरु अर्जुन सिंह के जो हर्मिटेज है, जो सपोर्ट किया था गुरु अर्जुन सिंह ने, तो उनको भी like put he was put to death. और उसके बाद में जो उनका हर्मिटेज जहाँ पर वो प्रीचिंग वगैरह किया करते थे तो उसको भी कन्फिस्केट कर लिया गया था। जब jahangir यहाँ पर काबुल की तरफ बढ़ता है, because Safavid जो ईरान की जो डायनेस्टी है पर्शिया की, fort of Kandahar was the bone of contention, मतलब कंदाहार ऑलरेडी अकबर के टाइम पर हम लोगों को मिल चुका था इंडिया को 1595 में, और ये सफाविद्स के जो रूलर्स थे लाइक पर्शिया के सफाविद डायनेस्टी के, तो इनको वापस रिटर्न चाहते थे। अब कैसा कि खुसरो को वहाँ पर लाहौर की तरफ डिटेन किया गया था, तो वहाँ पर उसने ये प्लॉट हैच किया कि मैं अपने बाप को किल कर दूँ, और जैसे ही पता चलता है jahangir को तो फिर खुसरो के जितने भी जो बंदे साथी होते हैं सबको मौत के घाट, और खुसरो को जो है वो खुद ब्लाइंड करके यहाँ पर जेल में डाल दिया जाता है। ठीक है, तो ये जो स्टार्टिंग का जो प्रॉब्लम था, तो ये एक प्रॉब्लम से रिलीफ मिल जाता है jahangir को। सब्जुगेशन ऑफ मेवाड़, राणा प्रताप ने अपनी लाइफ में कभी यहाँ पर अकबर के सामने जो भी है घुटने नहीं टेके जब तक कि वो जिंदा रहे, अकबर के सामने उन्होंने फाइट किया। और राणा प्रताप नाइनटीन, अ, फिफ्टीन नाइन्टी सेवन के बाद में राणा प्रताप को जो सक्सीड करता है वो उनका बेटा होता है, that is Rana Amar Singh. तो जो अपने बाप ने नहीं किया, मतलब अकबर ने नहीं किया, वो jahangir यहाँ पर करने वाला था। बेसिकली jahangir ने एक बहुत बड़ी फोर्स अपने दूसरे बेटे के यहाँ पे अंडर में भेजी जिसका नाम था परवेज। बहुत सारे ऑफिसर्स भी थे उसके साथ में जो एकदम कड़े और मंझे हुए ऑफिसर्स थे। ये कैसा है कि राणा अमर सिंह को ज्योग्राफिकल लोकेशन पता था, उन्होंने बहुत सारी इवेजिव टैक्टिक्स वगैरह यूज़ करी जिससे वो बचते रहे। 1608 में one of the most important commanders जो अपने को आगे भी देखने मिलेगा, महाबत खान। महाबत खान को भेजा गया, लेकिन महाबत खान को वापस से रिप्लेस किया जाता है अब्दुल्ला खान से। अब्दुल्ला खान को फिर ट्रांसफ़र किया गया गुजरात में, मतलब पहले परवेज, फिर महाबत, फिर उसके बाद में अब्दुल्ला खान। बहुत सारे कमांडर्स चेंज हुए। 1613 में यहाँ पे jahangir जो है ना वो खुद आगरा से अजमेर पहुँचता है और अपने तीसरे बेटे को यहाँ पर चार्ज देता है जिसका नाम होता है खुर्रम। खुर्रम मतलब होता है हैप्पी मैन, और यहाँ पर खुर्रम हम लोग कहेंगे jahangir, सॉरी शाहजहां को। ठीक है, तो अब्दुल्ला खान और जो दूसरे ऑफिसर्स थे शाहजहां को बहुत ही अच्छे तरीके से सपोर्ट करते हैं। और यहाँ पर इतने अच्छी तरीके से खुर्रम ने जो बैटल की अगेंस्ट दी राणा अमर सिंह के, यहाँ पे जो उसके रिजल्ट्स है बहुत ही पॉजिटिव मिलते हैं मुगल्स को। 1615 की ट्रीटी में राणा जो है वो 1000 घोड़े और उनका जो बेटा है प्रिंस करण, यहाँ पे उनको 5000 का मनसबदार, मतलब मनसबदार एक पर्टिकुलर रैंक होती है, उसके बारे में हम लोग बाद में देखेंगे जब हम लोग एडमिनिस्ट्रेशन पढ़ेंगे तब। मतलब जितना बड़ ज़्यादा मनसबदार का रैंक होगा उतना ही बड़ा ऑफिसर होगा वो। तो राणा को यहाँ पर पर्सनल अटेंडेंस, जैसे, अ, राजा को वहाँ पर जो भी है पर्सनल अटेंडेंस जहाँ पे वो सबमिट करता है, लाइक jahangir के कोर्ट में, तो jahangir के कोर्ट में जाने से मना कर दिया गया, मतलब राणा वहाँ पर नहीं जाएँगे। और चित्तौड़ के सामने और एक यहाँ पर शर्त रखी गई कि चित्तौड़ राणा के अंडर में ही होगा, बट उसको वो कभी फोर्टिफाई या रिपेयर नहीं करेंगे, अब वो जैसी हालत में है वैसे ही रहेगा। तो jahangir ने यहाँ पर मेवाड़ को सबड्यू कर दिया, जो राणा प्रताप के टाइम पर नहीं हो पाया वो यहाँ पर jahangir ने उनके बेटे से वॉर करके और यहाँ पर मेवाड़ को कहीं ना कहीं सबड्यू कर देता है।
ओके, तो राणा के साथ में ट्रीटमेंट इनका अच्छा रहा और उसके बाद में jahangir से लेकर के औरंगज़ेब तक के, इनफैक्ट अकबर से लेकर के औरंगज़ेब तक के चार जनरेशन तक के बहुत ही ज़बरदस्त टाइप ऑफ दी ऑफिसर्स यहाँ पर राजपूत की शक्ल में यहाँ पर इंडिया को मिलते हैं, जिन्होंने एक स्टेबिलिटी यहाँ पर देने का बहुत इंपॉर्टेंट काम किया मुगल एम्पायर को। पेसिफिकेशन ऑफ बंगाल, बंगाल के अंदर कैसा है कि अफगान्स का काफ़ी अच्छा खासा होल्ड था, तो यहाँ पर ईसा, दाऊद खान, कुतलू खान, ईसा खान, सुलेमान खान, इनके बाद में जो मोस्ट इम्पोर्टेंट पर्सन है इस्लाम खान ने यहाँ पर जो governor general, sorry, Mughal general था, उसने यहाँ पर उस्मान खान को डिफीट कर दिया। उस्मान खान एक ऐसी पर्सनालिटी है जो last of the Afghan leaders यहाँ पर थे, और इनके जाने के बाद में जो बिहार बंगाल के अंदर जो लीडरशिप होती है, खास करके बंगाल रीजन में, वहाँ पे अफगान जो है लीडरलेस हो जाते हैं, क्योंकि इनके बाद में इतना कोई इम्पोर्टेंट बंदा नहीं दिख रहा था। और इस्लाम खान जो मुग़ल गवर्नर थे, उनको यहाँ पर गवर्नर ऑफ बंगाल की शक्ल में नॉमिनेट किया जाता है, जिन्होंने अपना जो कैपिटल है राजमहल से दक्का, that is Dhaka change किया और ढाका को उन्होंने रीनेम कर दिया jahangir नगर। बहुत इंपॉर्टेंट है ये फैक्ट, एग्जामिनेशन में आ सकता है, लाइक कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की बात करें, महाराष्ट्र सेट, ugcnet और भी दूसरे सर बहुत सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में पूछा जाता है कि <clears throat> Dhaka was renamed by the which name during the reign of Jahangir, या jahangir नगर किसको रेन मतलब रीनेम किया गया था। अब जो एकदम ईस्टर्न जो पार्ट है, अगर मैप में देखोगे यहाँ पे इस तरफ, तो ये जो कुछ बिहार, बिहार बंगाल, ढाका, ये जो दिख रहा है इस तरफ का पार्ट, ये ढाका इस तरफ ही पड़ेगा। आप एकदम ईस्टर्न साइड में देखिए, आपके राइट हैंड साइड में अगर आप देखोगे तो। चलो आगे बढ़ते हैं। अ, तो ये हो गया अनेक्सेशन ऑफ कांगड़ा। कांगड़ा देखो यहाँ पर ऑलरेडी मैं पहले बता चुका हूँ जब यहाँ पर वीडियो स्टार्ट हो रहा था तो। आ, कांगड़ा ये बियास के आसपास, झेलम के आसपास का भी ये जो एरिया है ये याद रखना, मुल्तान, काबुल, कंदाहर, बलूचिस्तान, राजपूताना, ये सब, इसका एक स्क्रीनशॉट दे देंगे तो बेटर रहेगा। आगे बढ़ते हैं, अनेक्सेशन ऑफ कांगड़ा। कांगड़ा कैसा है कि एक छोटे मोटे लाइक पहाड़ी के अंदर वो बसा हुआ था 1620 में, और तोदरमल को यहाँ पर भेजा गया था कि भाई झेलम और रावी के बीच में जो ये पर्टिकुलर एरिया है उसको जाके आप सबड्यू करो। और वहाँ पर ये जो फोर्ट था इम्प्रेग्नेबल, मतलब जीतना उसको उतना ही नामुमकिन था। तो बहुत ही लंबे महासरे के बाद में, सीज के बाद में जो राय रायान विक्रमजीत है वहाँ पर, तो वो अपने आप को घुटने टेक देते हैं jahangir के सामने। और jahangir का एक बहुत बड़ा अचीवमेंट था कि कांगड़ा का फोर्ट उन्होंने जीता है। अहमदनगर की बात करें तो जो हबशी मिनिस्टर थे यहाँ पर, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ से जो पॉलिटिक्स है अभी डेक्कन की स्टार्ट हो जाएगी। वैसे तो अकबर के टाइम पर ही स्टार्ट हो गई थी, लेकिन अभी यहाँ से कैसा है कि सारे शाहीज वगैरह मिल जाएंगे और बहुत ही ज़्यादा तगड़ी वॉरफेयर देखने के लिए मिलती है। तो मलिक अंबर यहाँ पे ये हबशी है, लाइक एबिसिनियन इथोपिया से आए थे और इन्होंने लाइक निज़ाम शाही अहमदनगर के अंडर में अच्छा खासा नाम कमाया और इन्होंने एक अच्छा खासा रेवेन्यू सिस्टम ईजाद किया यहाँ पर, जो नियरली अराउंड तोदरमल के लाइन पे ही था और पीजेंट्री यहाँ पर बहुत अच्छी खासी चल रही थी, मतलब फ्लरिशिंग स्टेट में डेक्कन चल रहा था। इन्होंने मराठास को ट्रेन भी किया गुरिल्ला वॉरफेयर में, मतलब गुरिल्ला वॉरफेयर में मराठास ट्रेन होते हैं इनके ही टाइम पर और बाद में मुगल्स को चैलेंज करते हैं। मलिक अंबर ने यहाँ पर जो पुरानी जो टेरिटरीज थी अहमदनगर की, तो उसको उन्होंने रीगेन कर लिया जो यहाँ पर वॉरफेयर में चली गई थी। और उन्होंने एक समझदारी का काम ये किया था कि जो उनके ही लाइन से, लाइक अहमदनगर की लाइन से जो एक फैमिली का उनके जो था मुर्तुज़ा निज़ाम शाह सेकंड, उसको टाइटल दे करके गद्दी पर बिठा दिया और उसके बाद में मुग़ल सल्तनत के ख़िलाफ़ उन्होंने अपनी यहाँ पर जो है वो जंग स्टार्ट कर दी थी। क्योंकि कैसा है कि वो एक एज अ लीडर थे, लेकिन वो लाइक एज अ सुल्तान या तो शाह नहीं बन सकते थे वहाँ के, एज अ किंग नहीं बन सकते थे। तो उनको पता था कि हमको यहाँ पे चैलेंज करना है तो यहाँ पर गद्दी पर कोई दूसरा बंदा बैठेगा and we will lead and we will act as the king maker. 1608 में jahangir ने यहाँ पर किसको भेजा? अब्दुल रहीम खान खन्नान। अब अब्दुल रहीम खान खन्नान कौन है? ये बैरम खान का बेटा है। 12,000 के लश्कर के साथ में इनको भेजा जाता है ताकि डेक्कन के अंदर वो वॉर स्टार्ट कर सकें, लेकिन फेल हो जाते हैं उसके बाद में, क्योंकि वो अपने जो लोअर लेवल के ऑफिसर्स हैं उनको संभाल नहीं पाते। प्रिंस परवेज को भेजा जाता है, वो भी यहाँ पर फेल हो जाता है बंदा। उसके बाद में खाने जहान लोधी को भेजा जाता है और मलिक अंबर ने चालाकी ये की कि बीजापुर और गोलकोंडा जो दो दूसरी शाही थी उनके साथ में अपना लाइक ट्रीटी वगैरह साइन करके वो एक हो जाते हैं, अलायंस बना लेते हैं। खाने जहान लोधी को भी मलिक अंबर ने परेशान किया, मतलब अब्दुल रहीम खाने खन्नान, प्रिंस परवेज और उसके बाद में खान जहान लोधी, तीनों को यहाँ पर हार और शिकस्त मिल जाती है इनसे। तो jahangir यहाँ पर मांडू की तरफ बढ़ते हैं मालवा में। मालवा आप मैप में देख चुके हैं ऑलरेडी। तो डेक्कन अफेयर्स मतलब मालवा से ही रास्ता विंध्या अगर आप क्रॉस करोगे तो डेक्कन में पहुंचोगे। प्रिंस खुर्रम, खुर्रम यहाँ पर कौन है? शाहजहां। शाहजहां को यहाँ पर चार्ज दिया गया कि भाई आप वापस से यहाँ पर अहमदनगर का जो है ना वो सीज रेस करेंगे। अब शाहजहां ने यहाँ पर बड़ी चालाकी से आदिल शाही जो बीजापुर और गोलकोंडा साथ में हो चुके थे, इन दोनों को इन्होंने ब्रेकआउट कर दिया उनसे। मतलब ऐसी ट्रीटी साइन करी कि अहमदनगर जो है ना वो अकेला पड़ जाए। मलिक अंबर ने यहाँ पर देखा कि भाई opposition to the Mughals would be difficult in the absence of the support, मतलब कहीं से अगर सपोर्ट नहीं मिल रहा है तो सबसे बेटर टर्म ये रहेगा कि हम मुगल्स की अभी फ़िलहाल के लिए बात मान लेते हैं। जो भी इन्होंने टेरिटरीज जीती थी मलिक अंबर ने, वो यहाँ पर टेरिटरीज वापस इन्होंने दे दी। उसके बाद में अहमदनगर की चाबी भी इन्होंने दे दी। ओके, तो यहाँ पर जो डेक्कन कैंपेन था वो बहुत फ़ायदेमंद रहा जब शाहजहां यहाँ पर सीन पर आता है। तो।
और jahangir ने उसके बाद में खुर्रम जो इनका नाम था, और डेक्कन को जब ये जीतते हैं तो उसके बाद में जो टाइटल इनको मिल जाता है शाहजहां, ये ध्यान रखना, पहले इनका नाम था खुर्रम और डेक्कन की सक्सेस के बाद में ही got the title from the Jahangir, that is Shahjahan. तो इतना वॉरफेयर के बाद में जितना अकबर के टाइम पे टेरिटरी था, सिर्फ उतना ही टेरिटरी यहाँ पर अभी भी है। इतने पैसे खर्च करने के बाद में इतने अच्छे कमांडर्स लाइक यहाँ से दुनिया से जा चुके हैं, इनके बाद में भी एक सिंगल मील भी यहाँ पर जो है वो राइज नहीं हुआ है, तो ये काफ़ी नुकसान था। Shortly after Jahangir return to Agra, मतलब जैसे ही वो आगरा पहुंचता है वैसे ही मलिक अंबर ने फिर से अपना वॉरफेयर स्टार्ट कर दिया। नियरली अराउंड मालवा तक के पहुंच जाता है, फिर शाहजहां को भेजा जाता है। छः महीने तक के कैंपेन के बाद में मलिक अंबर फिर से यहाँ पर रेडी होता है कि भाई मैं अपनी जितनी भी टेरिटरीज कैप्चर किया हूँ तो मैं वो आप वापस आपको दे दूंगा। मतलब इनका जो है ना वो एक हाइड एंड सीक वाला जो गेम चल ही रहा था, मलिक अंबर इनको परेशान कर ही रहे थे। और बीजापुर और गोलकुंडा को ये कहा गया था कि भाई आपने मलिक अंबर का साथ दिया है तो आपको यहाँ पर जो है ना पेमेंट करना होगा, लाइक वॉर इंडेमनिटी पे करना होगा। और सोलह सौ तेईस में मुगल्स ने आदिल शाह ऑफ बीजापुर, देखो Adil Shah of Bijapur, Golconda, Qutb Shah of Golconda and Nizam Shah of Ahmednagar, ऐसे ही याद रखना है, ओके। तो यहाँ पर मुगल्स और बीजापुर एक तरफ हो जाते हैं, मतलब एम प्लस बी। और उसके बाद में यहाँ पर मलिक अंबर ने भी फिर चालाकी दिखाई, यहाँ पे कुतुबुल मलिक के साथ में वो एक हो जाता है, मतलब मलिक अंबर प्लस गोलकोंडा। तो यहाँ पर कैसा होता है कि दोनों फ्रंट पे वॉर चालू हो जाती है। मलिक अंबर ने बीजापुर को काफ़ी हद तक के हराया भी, उसको बिसीज भी किया, लेकिन यहाँ पर मुगल फोर्सेस के खिलाफ इनकी फाइट भी हो जाती है और मुगल फोर्सेस बीजापुरी फोर्सेस मिल करके मलिक अंबर और गोलकोंडा के फोर्सेस को अहमदनगर के पास भाटवाड़ी नाम का एरिया है सोलह सौ चौबीस में हरा देती है। Sorry, Malik Ambar inflicted a severe defeat on the combined Mughal and the Bijapur, ये थोड़ा सा उल्टा बोल दिया मैंने। मलिक अंबर जो है वो यहाँ पर इनके ऊपर डिफीट करता है, लाइक मुगल फोर्सेस के ऊपर, ठीक है, मुगल प्लस बीजापुरी और यहाँ पर मलिक अंबर प्लस गोलकोंडा, ठीक है। सबसे वो एम एम लिखा था मैंने, so I got confuse. Subsequently the rebellion of Shahjahan and Mahabat Khan, देखो अब ये रिबेलियन कहाँ से आ गया इनका, ये आगे हम लोग देखेंगे आने वाले पेजेस में। बहुत ही इंपॉर्टेंट रिबेलियन है जिसने नियरली अराउंड पूरे एम्पायर को डिस्टर्ब करके रखा था, ओके। अब मलिक अंबर की डेथ है ना सोलह सौ छब्बीस में हो जाती है और डेक्कन को थोड़ा सा कुछ टाइम के लिए एक सदमा सा हो जाता है, क्योंकि एक ऐसा बंदा चले गया जो फॉरेन इन्वेजन से डेक्कन को बचा सकता था। चलो, तो जितना भी यहाँ पर jahangir का टाइम हुआ तो अहमदनगर कभी भी उसको पूरा सबड्यू नहीं कर पाए और मलिक अंबर यहाँ पर एक ऐसा बंदा उभर के निकला कि ज़रूरत आने पर वो घुटने भी टेक देता, ज़रूरत आने पर वो एरियाज उनके कैप्चर भी कर लेता। तो हाइड एंड सीक वाला उनका गेम चल रहा था, लेकिन इससे नुकसान किसको हुआ? jahangir को बहुत ही ज़्यादा नुकसान हुआ।
ओके, दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ ये रही कि मराठास का राइज इतना ज़बरदस्त होता है इनके बाद में, गोरिल्ला वॉरफेयर ऐसे सिखाया कि आने वाले nearly around hundreds and hundreds of years तक के वही गोरिल्ला वॉरफेयर टैक्टिक्स से इन्होंने मुगल एम्पायर को बहुत ज़्यादा परेशान किया। इनफैक्ट शिवाजी और जो मराठास का जो पूरा टाइम चलता है गोरिल्ला वॉरफेयर, तो गोरिल्ला वॉरफेयर इन्होंने बहुत सालों पहले ही सीख गए थे with the help of the Malik Ambar. Relation with the Persia. चलो पर्शिया के अभी कहाँ से आ गया, ये ईरान की बात करते हैं। पंद्रह सौ पंचानबे में कंदाहार का जो किला है वो कैसा है कि वहाँ के जो गवर्नर है, ठीक है, तो वो गवर्नर कंदाहार का जो था किले का, वो इतना खुश नहीं था अपने सफाविद रूलर से, और उसने यहाँ पर अपने को चाबी वगैरह अकबर के गवर्नर को दे दी थी। तो अकबर ने उनको लाइक बहुत ही अच्छा स्वागत भी किया था उस टाइम पर। शाह अब्बास को बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम है, शाह अब्बास को इतनी प्रॉब्लम है कि जो हमारे हाथ से जो किला गया हुआ था अब उसको वापस उनको चाहिए। तो उसने पहले से ही मन बना के रखा होता है कि जो किला मुझसे छीन लिया गया था या तो जो बंदा हमसे डिफेक्ट हो गया था अब वो किला मैं वापस लूंगा। तो क्या ये सच हो सकता है? क्या ये उसने जो अटेम्प्ट किया वो फ्रूटफुल होगा? शाह अब्बास ने कैसा है ना कि यहाँ पर अटेम्प्ट किया था 1606 में, वही जब खुसरो का रिवोल्ट वगैरह चल रहा था, लेकिन मुगल कमांडर जो शाह बेग था तो उसने बहुत अच्छे तरीके से यहाँ पर डिफेंड किया और पर्शियन अटैक को उसने रिपल्स कर दिया। अब शाह अब्बास को दूसरा जो है लाइक उसने डिप्लोमेसी की यहाँ पे, jahangir को समथिंग काइंड ऑफ दी धोखे में रखा और उसने फ्रेंडलीनेस वगैरह एटीट्यूड वगैरह दिखाया कि मैं दोस्त बन जाऊंगा। दोस्त बनने के बाद में कैसा है कि भाई दोस्ती दोस्ती के बीच में तो कोई सिक्योरिटी वगैरह टाइप ऑफ थिंग रहती नहीं है, एक दूसरे के ऊपर भरोसा करना रहता है। और वक्त पाते ही उसने क्या किया, बहुत सारी एम्बेसीज वगैरह भी भेजी, लाइक दस साल तक के तो सिर्फ दोनों के बीच में एम्बेसीज वगैरह चेंज होती गई, रिलेशंस तगड़े वगैरह मेंटेन होते गए। और इसी को देखते हुए jahangir ने कंदाहार को एकदम हल्के में ले लिया। इसका फ़ायदा उठाता है ये 1622 में 45 दिन तक के नियरली अराउंड पूरे फोर्ट का है ना ये मुहासरा करता है, वॉर चल रही होती है और उसके बाद में वहाँ से वो सक्सेसफुली कंदाहार जो है शाह अब्बास अपने अंडर में ले लेता है। तो ये एक बहुत बड़ा डिजास्टर था jahangir के लिए। jahangir ने बहुत बड़ा ये प्लान किया एक्सपीडिशन, और शाहजहां को ये कहा जाता है कि भाई आप कंदाहार जाओगे, लेकिन उसने जाने से मना कर दिया क्योंकि वो डेक्कन पर जो उसका होल्ड ऑलरेडी आ चुका था वो अब यहाँ पर ख़त्म नहीं करना चाहता था। इसके पीछे एक बहुत गहरी पॉलिटिक्स है जो आगे देखने के लिए मिलेगा, ठीक है। और उसने यहाँ पर जाने से एकदम मना कर दिया, और क्योंकि नूर जहान की पॉलिटिक्स भी बीच में इन्वॉल्व थी, और उसके बाद में उसने यही मुनासिब समझा कि भाई बाप के खिलाफ जो बगावत करनी पड़े तो कोई बात नहीं, क्योंकि कंडीशंस ही कुछ ऐसे थे। jahangir का जो है ना वो मैरिज नूर जहान के साथ में एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट यहाँ पर इवेंट है हिस्ट्री के अंदर, लाइक इसके jahangir के रेन में। और इतनी ज़बरदस्त इसने पर्सनालिटी इसकी थी कि 1611 से 27 तक के नियरली अराउंड 15 से 16 साल तक के पूरा के पूरा, ऐसे कहा जाता है कि अगर आपको jahangir तक पहुंचना है तो नूरजहां से होके जाना पड़ेगा। तो इस तरीके से इसने पॉलिटिक्स को पूरा डोमिनेट किया। नूरजहां का जो ओरिजिनल नेम है वो है मेहरुन्निसा, उसके फादर का नाम है मिर्ज़ा गियास बेग। अब यहाँ से पॉलिटिक्स इंपॉर्टेंट हो जाती है, ध्यान देना है, ओके। नूरजहां, उसका ओरिजिनल नेम मेहरुन्निसा है, उसके फादर का नाम है मिर्ज़ा गियास बेग, फादर का नाम भी याद रखना है। और जो यहाँ पर पर्शियन फैमिली से बिलोंग करते थे, मिर्ज़ा गियास बेग अकबर के टाइम पर यहाँ पर इंडिया में आता है, ओके। और यहाँ पर उसको है ना इंपीरियल हाउस होल्ड का सुपरिटेंडेंट बना दिया जाता है, मतलब बहुत ही काबिल इसका फादर था। और मेहरुन्निसा जब यहाँ पर मिर्ज़ा गियास बेग जब चलता है वहाँ से, तो कंदाहर का जो एरिया है 1577 में, वहाँ पर मेहरुन्निसा रास्ते में ही यहाँ पर जो है मिर्ज़ा गियास बेग के घर में बॉर्न होती है, ठीक है। अब ये कैसा है कि जब इंडिया आता है तो अकबर, जैसे मैंने बताया, और jahangir और मेहरुन्निसा के बीच में थोड़ा सा लाइक कुछ अफेयर चल रहा था। अकबर को ये अच्छा नहीं लगा। अकबर ने मेहरुन्निसा की शादी जो है वो अली कुली बेग इस्तालजू, ये भी एक फारसी बंदा था और जिसको हम लोग शेर अफगान भी कहते हैं, शेर अफगान के नाम से जाना जाता था, बंगाल के अंदर पोस्टेड था, इसकी इसकी शादी करा दी और वहाँ पर उसको दूर दराज एरिया में पोस्ट कर दिया। और jahangir के टाइम पर उस बंदे को यहाँ पर बुर्दवान, वही लाइक बुर्दवान नादिया, बंगाल के अंदर एक जागीर वगैरह वहाँ पर सस्टेन करने के लिए दी जाती है। अब शेर अफगान के बारे में, मतलब अली कुली इस्तालजू जिसके साथ में शादी हो चुकी है मेहरुन्निसा की, मेहरुन्निसा बोलोगे तो नूरजहां। अब यहाँ पर होता कैसा है कि ऐसे कुछ खबरें आती है कि ये बंदा है ना रिबेलियन, बगावत करने वाला है jahangir के खिलाफ। जो कुतुबुद्दीन वहाँ का जो सूबेदार होता है, तो उसको jahangir ने कहा कि भाई ज़रा खबर लो इस बंदे की। दोनों के बीच में कुछ फाइट हो जाती है और यहाँ पर शेर अफगान की डेथ हो जाती है। शेर अफगान की डेथ के बाद में जो मेहरुन्निसा है, ऑब्वियसली अब वो बेवा हो जाती है, विडो हो जाती है। और jahangir ने उसको उसके बच्ची के साथ में, उसकी एक छोटी बच्ची भी होती है जिसका नाम होता है लाडली बेगम। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, जो मैं इंपॉर्टेंट बता रहा हूँ उसको आप ध्यान में रखिए। तो लाडली बेगम के साथ में मेहरुन्निसा वहाँ पर jahangir के पास चले जाती है और उसके बाद में कुछ ही सालों में वो बहुत ही ज़्यादा उसके चार्म और ब्यूटी से कैप्टिवेट हो करके चार सालों के अंदर मई 1611 में उससे वो शादी कर लेता है। स्टार्टिंग में जो है ना उसको टाइटल मिलता है नूर महल और उसके बाद में टाइटल मिलता है Noor Jahan, light of the world. आगे बढ़ते हैं। नूर जहान की ब्यूटी वगैरह बहुत अच्छी थी, अत्तर वगैरह बनाया करती थी और उसके बाद में फैशन डिज़ाइनिंग के अंदर, हंटिंग के अंदर, मीन्स सारे फन के अंदर ये माहिर थी। पॉलिटिक्स भी इसने काफ़ी अच्छी की।
तो फीमेल सोसाइटी का एक अच्छा ही लाइक फीमेल एम्पावरमेंट वगैरह या तो फीमेल भी सत्ता पर बैठ सकती है तो उसका एक जीता जागता सबूत था उस टाइम पर यहाँ पर। उसके जो बाप थे लाइक मिर्ज़ा गियास बेग तो उनको यहाँ पर टाइटल मिल जाता है एतमादुद्दौला। और यहाँ पर basically she he became the chief minister Mirza Ghiyas Beg कौन है? नूरजहान के फादर, ध्यान रखिए। उनके जो भाई का नाम है एतिकाद खान, लेकिन हम उनको याद कैसे रखेंगे? असफ खान, ठीक है? तो असफ खान उनका कौन हो गया? भाई हो गया, बी लिख दिया मैंने ब्रदर। और मिर्ज़ा गियास बेग कौन हो गए? उनके फादर हो गए। और ये कौन हो गई? नूरजहान, ठीक है? अब आगे बढ़ते हैं। नूरजहान ने एक पूरा जुंटा बनाया, जुंटा मतलब एक ग्रुप हो गया। अब ग्रुप किसके साथ में, यहाँ पर कौन कौन इन्वॉल्व था, मैं यहाँ पे फिर से लिखता हूँ। नूरजहान, ठीक है, plus Mirza Ghiyas Beg plus Asaf Khan, ठीक है, और प्लस यहाँ पर खुर्रम, दैट इज शाहजहान। ये चार लोगों का एक ग्रुप बन गया। ओके, चार लोगों का ग्रुप बनने के बाद में सोलह सौ बारह में असफ खान ने, लाइक असफ खान की जो लड़की होती है, मतलब नूर जहान के जो भाई की जो लड़की होती है अर्जुमंद बानो जिसका नाम होता है, उसको हम लोग मुमताज़ महल भी कहते हैं, उसकी शादी शाहजहां के साथ में हो जाती है। इसका मतलब नूर जहान के भाई का दामाद बन जाता है शाहजहां, मतलब इंटर बोलते हैं ना कि रिलेशन हो गया और ये अलायंस और भी मजबूत हो गया। अब ये होता कैसा है कि 10 साल तक के इनका अलायंस चला और मजबूती से ही एम्पायर को ये चार लोगों ने रूल किया। अब एतमादुद्दौला की यहाँ पे डेथ हो जाती है, मतलब नूर जहान के फादर की डेथ हो जाती है, जिसके वजह से ये जुंटा थोड़ा सा कमज़ोर पड़ जाता है। नूर जहान और प्रिंस खुर्रम के बीच में दरारें पड़ जाती है। रीज़न ये था कि नूर जहान की एक पहले बेटी थी शेर अफगान से, ओके, मतलब शेर अफगान से उसकी बेटी थी लाडली बेगम, ध्यान से सुनिए। और नूर जहान ये सोच रही थी कि jahangir का एक बेटा भी है, मतलब jahangir का जो बेटा है वो दूसरी वाइफ से है, और नूर जहान की भले से शादी हो गई होगी jahangir के साथ में, लेकिन नूर जहान की जो लड़की है वो दूसरे हस्बैंड से है, जो पहले वाले। तो उसने ये सोचा कि क्यों ना जो पहले वाली जो लड़की है लाडली बेगम, उसकी शादी यहाँ पर उसके jahangir के छोटे बच्चे से की दे, मतलब कर दी जाए शाहरयार से। अब इसको करने से क्या हो जाएगा कि खुर्रम जो शाहजहां है, शाहजहां को एक सीधा आ, एक राइवल मिल जाएगा, मतलब अब खानदानी खून होगा, jahangir का खून ही यहाँ पर गद्दी पर बैठेगा ना। तो इसका इंटेंशन ये चल रहा था कि लाडली बेगम के साथ में शहरयार की अगर शादी कर दी जाती है तो jahangir के बाद में भी जो नूर जहान है ना वो अपनी पॉलिटिक्स खेल सकेगी और लाइन जो है वो शहरयार की तरफ शिफ्ट हो जाएगा।
अब शाहजहां ने क्या किया यहाँ पर, आगे देखते हैं। तो नूर जहान ने यहाँ पर महाबत खान जैसे जो नोबल्स थे, जो ईरानियन आमिर था, और ये भी बड़ा धाकड़ बंदा था, तो महाबत खान ने क्या किया ऐसे में कि शाहजहां के साथ में ऐसा कर रही है। तो महाबत खान, अब देखो खुसरो को मैंने कहा था ना याद रखना है, खुसरो को अंधा करके वहां पर इम्प्रेशन कर दिया गया था। और मुगल्स में कैसा है कि जो खानदानी खून है वही यहाँ पर गद्दी पर बैठेगा, not like the Delhi सल्तनत। दिल्ली सल्तनत में कोई भी बैठ सकता था अगर आप पावरफुल बंदे हो, अगर आप वहां पर लीड कर सकते हो। यहाँ पर खानदान तैमूरिया से, जो हाउस ऑफ तैमूरियत से होगा, सिर्फ वही बैठेगा। अब होता कैसा है कि महाबत खान ने यहाँ पर खुसरो को देखा, उसको रिलीज करवाया, हाँ, और महाबत खान ने सोचा कि मैं खुसरो को अगर गद्दी पर बिठा दूंगा तो पूरा कंट्रोल उसके हाथ में हो जाएगा। हम्म, मतलब नूर जहान भी एक तरफ पॉलिटिक्स खेल रही है, हम्म, और उसके बाद में महाबत खान भी दूसरी तरफ पॉलिटिक्स खेल रहा है। लेकिन शाहजहां ने ये कॉन्स्पिरेसी को देखा और अपने जो भाई है प्रिंस खुसरो को, उसको मौत के घाट उतरवा दिया 1622 में। मतलब खुसरो का जो है ना प्रॉब्लम यहाँ पर पूरी तरीके से खत्म हो गया। अब शाहजहां और नूरजहां के बीच में यहाँ पर प्लानिंग जो है वो चल रही थी, मतलब दोनों का अलग अलग प्लानिंग। नूरजहां ने प्लान क्या किया था कि प्रिंस शहरयार को jahangir की डेथ के बाद में यहाँ पर राजा बनाना है, किंग बनाना है, एम्परर बनाना है। और असफ खान, असफ खान कौन है? देखो नूरजहां असफ खान भाई बहन है। नूरजहां शहरयार को सपोर्ट कर रही है, लेकिन असफ खान ऑब्वियसली वो अपने दामाद को सपोर्ट करेगा, तो आसफ खान ने शाहजहां को पूरा सपोर्ट किया। मतलब भाई बहन का यहाँ पर नहीं है, ठीक है, भाई भाई का नहीं है, एक बहुत ही संगीन पॉलिटिक्स है। तो यहाँ पर कैप्चर ऑफ कंदाहार शाह अब्बास ने किया मार्च 1622 में, जैसे हमने देखा। तो ये बहुत ही एक डेंजरस काम, मतलब क्राइसिस हो गया था jahangir के एम्पायर में। और उसने यहाँ पर jahangir ने शाहजहां को ये कहा था कि भाई आप डेक्कन छोड़ करके आपको नॉर्थ वेस्ट में जाना है, कंदाहार वगैरह के एरिया को सीज करना है। लेकिन उसने ये कहा था देखो अगर मैं जाऊंगा तो मेरे बीवी बच्चों की यहाँ पर सेफ्टी के लिए मुझे रणथंभौर का किला चाहिए और मुझे यहाँ पर पंजाब के अंदर अच्छी खासी अथॉरिटी चाहिए। और उन शाहजहां को ये पता था कि ये नॉर्थ वेस्ट वगैरह एरिया शाहजहां के हाथ में नहीं छोड़ेंगे, तो इसके लिए इसने ऐसे ऐसे कंडीशंस रखी जो jahangir और नूरजहां यहाँ पर फुलफिल नहीं करने वाले थे, ठीक है। तो उसने भी अपने आप को अवॉइड किया कि वो कंदाहार नहीं जाएगा, मतलब उसको नहीं भेजा गया। और नूरजहां ने फिर कहते हैं ना कि jahangir से बहुत ही क्लोज थी, उसकी वाइफ थी, तो उसने जैसे उसको कहा वैसे उसने वैसे सुना, और उसकी हेल्थ वगैरह भी काफ़ी साथ नहीं दे रही थी उसके आखिरी वक्त में। तो jahangir ने क्या किया, शहरयार को अपॉइंट किया यहाँ पे कंदाहार एक्सपीडिशन के लिए, और जो कुछ शाहजहां की जागीर वगैरह थी वो ट्रांसफ़र कर दिया शहरयार को। मतलब शहरयार को एक बहुत अच्छा पर्सन पोर्ट्रे करना चाहती है नूरजहां jahangir की नज़रों में। अब यहाँ पर शाहजहां को ये कन्विंस किया, मतलब शाहजहां ऑब्वियसली कन्विंस हो चुका था कि वो पूरी बैटल हार चुका है, अब वो कुछ नहीं कर पाएगा और यहाँ पर सिर्फ एक बगावत ही एक ऑप्शन बचा हुआ है, तो अपनी आर्मी लेकर के निकलता है डेक्कन से नॉर्थ की तरफ महाबत खान, जो अपनी आर्मी है लॉयलिस्ट आर्मी, ठीक है। मतलब महाबत खान यहाँ पर जो है वो सपोर्ट करने लगता है क्योंकि उसके पास कोई ऑप्शन अब बचता नहीं है, ठीक है। अब ऑप्शन कोई बचता नहीं है। महाबत खान ने जिसको प्रॉप करने की कोशिश की थी खुसरो को, शाहजहां ने तो उसको किल कर दिया। तो अब शाहजहां, नूर जहान का जो ग्रुप है वो महाबत खान यहाँ पर ज्वाइन कर लेता है, ओके। और महाबत खान को शाहजहां के पीछे छोड़ दिया जाता है कि भाई जाओ और इनसे निपटो। तो शाहजहां को यहाँ पर बैटल ऑफ बिलोचपुर में, जो मार्च 1623 में हुआ, तो शाहजहां गॉट डिफीटेड और उसके बाद में वापस से वो मांडू और मांडू से फिर डेक्कन पहुंच जाता है। जो प्रिंस परवेज़ होता है, परवेज़ ये एक दूसरा बेटा है, मतलब एक परवेज़ है, एक खुर्रम है, एक खुसरो है, खुसरो है और एक शाहरियार है, चार बेटे हैं। खुसरो की डेथ हो चुकी है, खुर्रम जो है वो शाहजहां है, परवेज़ और महाबत खान इनके पीछे पड़े हैं शाहजहां के, और शहरयार जो है वो वहाँ पर एक्सपेडिशन पे कंधार, जिसके पीछे, जिसके लिए नूर जहान जो है पूरी पॉलिटिक्स खेल रही है। अब यहाँ पर जो है वो अब्दुल्ला कुतुब शाह गोलकुंडा में जाकर के पनाह ले लेता है, कौन, शाहजहां। और वहाँ से थोड़ा सा मैप देखते हैं, मैप में I think पूरा नहीं होगा, देख लेंगे, हाँ है यहाँ पर। तो यहाँ पर कैसा है ना कि कुतुब शाह यहाँ से, यहाँ से निकल करके ये उड़ीसा, उड़ीसा से थोड़ा सा और हाँ ये इस तरफ पहुँचता है मालवा से ऐसे होकर के कुतुब शाह के एरिया में। कुतुब शाह इसको हेल्प करता है भी उड़ीसा कैप्चर करके यहाँ पर ये इलाहाबाद का सीज रेस करता है, मतलब ये बंगाल वगैरह इसने बिहार वगैरह अपने डोमिनेशन में ले लिया था और इसने फिर यहाँ पे इलाहाबाद का सीज रेस किया, ठीक है। आई बात समझ में? तो एक मिनट चलते हैं वहाँ पर, हाँ पहुँच गए। तो शाहजहां ने यहाँ पर ही was forced to raise the siege of Allahabad by pursuing the imperial army, लेकिन यहाँ पर वापस उसको डेक्कन की तरफ भागना पड़ता है और मलिक अंबर उस टाइम पर जिंदा होता है, उसके साथ में इसने अलायंस वगैरह की। शाहजहां के पास इतने रिसोर्सेस वगैरह नहीं थे और उसको ये कहा गया कि भाई वापस आप अपने फादर के पास आइए और उसके बाद में माफ़ी वगैरह मांगिए, तो उसको माफ़ किया गया, लेकिन उसके जो दो किले थे लाइक रोहतास और असीरगढ़, ठीक है, तो ये यहाँ पर उससे किला भी छीन लिया गया और ये भी कहा गया कि अपने दो बच्चों को एज अ हॉस्टेज यहाँ पर बना के छोड़ा जाए, जैसे दारा और औरंगज़ेब को। तो Jahangir and Noor Jahan succeeded in quelling the revolt by the heir apparent only after several difficulties. ये मैंने रीड किया है इसके लिए कि jahangir और नूर जहान ने मिल करके शाहजहां का जो एक रेवोल्यूशन अपना रिवोल्ट था वो यहाँ पर क्रश कर दिया, जो बहुत ही खतरनाक था इनके एम्पायर के लिए। अब यहाँ पर दूसरा रेबेलियन भी देखेंगे, महाबत खान।
अब महाबत खान और प्रिंस परवेज किसके पीछे पड़ जाते हैं? शाहजहां के। पॉलिटिक्स देखो, प्रिंस परवेज, प्रिंस है हाँ? महाबत खान ने सबसे पहले एक प्रिंस खुसरो को रेस किया था, लेकिन खुसरो की डेथ हो गई। अब यहाँ पर प्रिंस परवेज, तो नूरजहां की चालाकी ये है कि नूरजहां ये सोच रही कि कहीं ऐसा ना हो कि महाबत खान यहाँ पे परवेज का दिमाग वरगला करके परवेज को एज एन ऑल्टरनेटिव शहरयार के खड़ा कर दे, ठीक है। और यहाँ पर जो इनके प्लान्स थे वो थोड़े सक्सेसफुल नज़र आ रहे थे। तो Mahabat Khan supported the claim of Parvez to the throne, ऐसे ही हुआ। अब नूर जहान ने कैसा है ना ये डिसाइड किया कि महाबत खान को सरेआम जलील किया जाएगा। और उसके बाद में मार्च 1626 में महाबत खान ने ये देखा कि भाई 5000 राजपूत सेना के साथ में उसने मिल करके नूर जहान को चैलेंज करने की ठान ली। और झेलम के आसपास जो नॉर्थ वेस्टर्न टाइप में पड़ता है अपने, मैंने पहले बता चुका हूँ मैप में, वहाँ पे एम्परर को लाइक ये नूर जहान को और jahangir को, सॉरी jahangir को है ना, ये कैप्टिव कर लेता है, कैद कर लेता है। कौन? महाबत खान। और नूर जहान ने ये डिसाइड किया कि अपने हस्बैंड को छुड़ाया जाएगा महाबत खान के कैप्टिविटी से, लेकिन यहाँ पर वो फेल हो जाती है, सक्सेसफुल नहीं हो पाती और अपने हस्बैंड के साथ में ज्वाइन हो जाती है। उसमें भी इसका एक रीज़न था। जब वो यहाँ पर चार्ज, सॉरी, जब ये ज्वाइन हो जाती है इसके साथ में, तो नूर जहान ने यहाँ पर बहुत ही अच्छे तरीके से jahangir को कोच किया और कोच करते करते उसने वहाँ पे अपने जो सेना थी, सेना को भी इस तरीके से भड़काया, जो अहाडीज और अदर दूसरे नोबल्स थे और काबुल वगैरह का जो एरिया है वहाँ पर मुस्लिम पॉपुलेशन ज़्यादा है, उनको ये भड़काया गया कि सामने जो पर्सन आए हैं वो एक हिंदू पॉपुलेशन से बिलोंग करते हैं, आप एक मुस्लिम पॉपुलेशन से बिलोंग करते हो। तो यहाँ पर उसने एक रिफ्ट क्रिएट कर दिया, एक दरार पैदा कर दी। अब यहाँ पर बहुत ही चालाकी से उसने कोच तो उसको किया और उसके बाद में जब रोहतास का किला, देखो दो रोहतास का किला यहाँ पर बनाया गया था, एक, एक अपना रोहतास का जो किला है वो शेरशाह सूरी के टाइम पर बंगाल में था, सॉरी अपना बिहार में था, और दूसरा जो है वो शेरशाह सूरी ने पाकिस्तान में बनाया था रोहतास का फोर्ट, लेकिन उनके डेथ के बाद में उसके बेटे ने उसको कंप्लीट किया। तो ये हम रोहतास के जो किले की बात कर रहे हैं, ये बेसिकली नॉर्थ वेस्ट वाला रोहतास का किला है, ठीक है। दो रोहतास के किले थे, तो ये पाकिस्तान वाले किले के बारे में बात कर रहे हैं, लाहौर। अब jahangir ने अपनी आर्मी को बुलाया कि भाई मस्टर के लिए आ जाओ यहाँ पर अपने ओन ट्रुप्स के लिए। तो उसके अंदर ये हुआ कि महाबत खान को फिर दिमाग की उसकी बत्ती जलती है कि भाई मेजॉरिटी ट्रुप्स तो जो है वो मेरे साथ में है ही नहीं, मेरे साथ में सिर्फ जो राजपूत में लेकर आया था वही है, और सामने वाले जो ट्रुप्स है वो तो jahangir के अंडर में है। अब वो वहाँ से भाग निकलता है और शाहजहां के साथ में डेक्कन में हो लेता है। मतलब महाबत खान की पॉलिटिक्स भी ऐसी थी कि वो लाइक प्रिंस वगैरह के साथ में ही होना पसंद करता था।
अब शाहजहां जो है लाइक चारों तरफ से उसकी प्रॉब्लम वगैरह घिरा हुआ था, उसको पता था कि भाई अब वो सक्सीड नहीं कर पाएगा और वो भागने की कोशिश, लाइक यहाँ से छोड़ने की एरिया कोशिश कर रहा था और फारस जाने की पूरे इसमें जुगाड़ में था। फॉर्चुनेटली कैसे होता है कि किस्मत उसका साथ देती है, प्रिंस परवेज की डेथ हो जाती है, jahangir भी मर जाता है। मतलब खुसरो पहले ही जा चुका है, परवेज की भी डेथ हो गई है, jahangir भी, jahangir की भी डेथ हो गई है। अब यहाँ पर दो भाई बचे हुए हैं और नूरजहां है, ठीक है। तो उन दोनों के बीच में कैसे यहाँ पर पॉलिटिक्स होगी वो बाद में देखेंगे दूसरे वीडियो में। jahangir का जो कैरेक्टर ऐसा था कि देखो मिलिट्री स्किल्स के मामले में अकबर से वो कमज़ोर था, लेकिन उसने एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म्स वगैरह भी किए। जस्टिस वगैरह उसका ऐसा था कि स्मॉल और चाहे बड़ा हो छोटा हो कैसा भी बंदा हो उसके सामने फ़र्क नहीं करना है। उसकी आंखें इतनी तेज़ थी पेंटिंग के अंदर, वो बताता है, लाइक ऐसे मेमोयर्स बताते हैं jahangir के, कि उनके कोर्ट में किसने अगर एक शक्ल बनाई है तो किसने आँख बनाया है, किसने ईयर्स बनाया है, किसने उसके नोज़ लिप्स वगैरह बनाया है, वो वहाँ पर पेंटर का नाम लेकर के बता सकता है। उसकी पेंटिंग इतनी अच्छी थी, पेंटिंग के मामले में like there was no match in the Mughal empire of the Jahangir, मतलब बहुत ही ज़बरदस्त कला थी। कंधार इनके टाइम पर चला गया और the rebellion of his own son Khusro, मतलब स्टार्टिंग भी इनका जो एंड है वो रेबेलियन से हुआ। बाप के खिलाफ इन्होंने खुद बगावत की थी। इनका जो कार्यकाल है वो खुद यहाँ पर स्टार्टिंग में एकदम बगावत हो जाती है, इसका बेटा कर देता है, लास्ट में भी बगावत इसका बेटा करता है, मतलब दोनों तरफ से, ठीक है। डोमिनेशन नूरजहां का इस तरीके से रहा कि नूरजहां ने ही पूरा पॉलिटिक्स यहाँ पर कंट्रोल किया। और jahangir की जो हिस्ट्री है ना, चाहे वो आर्किटेक्चर हो, पेंटिंग हो, पीस एंड प्रॉस्पेरिटी वाली थी और चारों तरफ से यहाँ पर इनका जो भी था वो डेवलपमेंट हुआ। तो मिलते हैं दूसरे वीडियो में। टेक केयर एंड जय हिंद।